हेलो फ्रेंड्स, मैं Rita k Creations पर आपका बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। आज मैं आपके लिए खूबसूरत से बेबी शूज़ लेकर आई हूँ। ये शूज़ तीन महीने से लेके छः महीने के बच्चे को इजीली आ जाएंगे और ये शूज़ बनाने बहुत ही आसान है और देखिए बनकर बहुत ही खूबसूरत लगते हैं। ये बेबी शूज़ के लिए हमने सत्रह फंदे लिए हैं, सेवनटीन stitches लिए हैं। फंदे डाल के हम उल्टी साइड से ये सारी सिलाई हम उल्टी बुनाई करेंगे। हमने सभी फंदों को उल्टा बुनाई करना है। आखिर का फंदा हम सीधा बुनाई करेंगे। अब हम देखिए सीधी साइड आ गए, राइट साइड, सीधी साइड से हमने पहला फंदा उतार लेना है और सारी सिलाई हम उल्टी बुनाई करेंगे। आखिर का फंदा हम सीधा बुनाई करेंगे। अब फिर देखिए हम उल्टी साइड आ गए, रॉन्ग साइड। रॉन्ग साइड से हमने पहला फंदा उतार लेना है और सभी फंदों को उल्टा बुनाई करेंगे। अब हम देखिए उल्टी साइड से भी उल्टा बुनाई करेंगे और सीधी साइड से भी उल्टा बुनाई करेंगे। आखिर के दोनों साइड के फंदे हम सीधे बुनाई करेंगे। अब हम ऐसे ही ये बुनाई करते जाएंगे और हम ये धारियाँ बनाएंगे।
अब ये हमारा शू बनकर तैयार हो गया है। ऐसे करके अगर हम ये धारियाँ गिने तो ये हमने बयालीस धारियाँ बनाई हैं, फोर्टी टू धारियाँ बनाई हैं और टोटल हमने ये चौरासी सलाइयाँ बुनाई की हैं, एट्टी फोर सलाइयाँ हमने ये टोटल बुनाई की हैं। आपने अपने बच्चे के पैर के देखिए ऐसे, आपको मैं बता देती हूँ, ऐसे पैर के चारों तरफ एडी से लेके एडी तक ऐसे नापना है, आपने इसको उतना बनाना है। अब देखिए उल्टी साइड, अब उल्टी साइड से हमने सभी फंदों को बंद करना है। ये हमारी रॉन्ग साइड है। तो हमने देखिए दो फंदों को ऐसे लिया, दो फंदों का एक बनाया, फिर इस फंदे को हमने सिलाई पे लिया, दो फंदों का एक बनाया, फिर हमने ये देखिए दो फंदों का एक बनाया, इस फंदे को सिलाई पे लिया, दो फंदों का एक बनाया। ऐसे करके अब हम सारे फंदों को बंद कर देंगे। अब हम यहाँ से धागे को काट देंगे। और इसको यहाँ से हम पक्का कर देंगे। ये देखिए ये हमारा शू बन गया। अब हम इसकी सिलाई करेंगे तो हम इसको ऐसे देखिए फोल्ड कर लेंगे। पहले हम इसका ये वाला पार्ट और इसका नीचे का यहाँ तक सिलाई करेंगे, फिर मैं आपको आगे बताती हूँ कैसे सिलाई करना है।
अब हम देखिए नीचे वाला पार्ट सिलाई करेंगे तो हम इसको यहाँ तक सिलाई करेंगे। अब देखिए हम इसको ये राउंड सिलाई करेंगे तो हम इसको पास पास यहाँ पर टांके ले लेंगे, तो ऐसे खींच देंगे। एक्स्ट्रा धागा हम देखिए ऐसे अंदर की तरफ कर देंगे। अब ये देखिए ये हमारा ऊपर का पार्ट है शू का, तो इसको कैसे सिलाई करेंगे, हमने ये इतना पैर डालने के लिए हम रख लेंगे और ये वाला पार्ट अब हम इसकी सिलाई करेंगे। तो हम इसको ऐसे पकड़ के, ये देखिए मैं यहाँ पर एक ऐसे मार्कर लगा रही हूँ, ये मार्कर लगा दिया और इसको अब यहाँ से कटिंग कर दूंगी। ये देखिए अब ये बराबर है। अब ये देखिए हमने सुई में धागे को डाल लिया। अब हम यहाँ से जैसे स्टार्ट करेंगे और यहाँ ये पास पास हम टांके लेते जाएंगे।
ये देखिए, हम ये मार्कर को निकाल देंगे। अब हम इसको यहाँ से देखिए ऐसे टाइटली बांध देंगे। और इसको यहाँ से हमने पक्का कर देना है। अब मैं आपको शू को सीधा करके दिखाती हूँ। ये देखिए, ये इसका नीचे वाला पार्ट है और ये हमारा ऊपर वाला पार्ट है। अब हम यहाँ पर बो लगा देंगे। तो हमने ऐसे ये शू पर बो को अटैच कर देना है। आप चाहे तो यहाँ पर बटन लगा सकते हैं, मैं यहाँ पर बीड्स लगा रही हूँ। ऐसे ही खूबसूरत सा शू आप अपने बेबी के लिए बनाएं। Please like, share and subscribe करें। धन्यवाद।